Hello everyone, welcome back to my channel englishbychhavisir channel पर आप सभी व्यूअर्स का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूं BA 3rdsemester के paper British and American drama की यूनिट नंबर एट्थ, और यूनिट नंबर एट्थ है Tennessee Williams के द्वारा लिखा गया एक drama a streetcar named Desire. तो दोस्तों, आज हम street car named desire से एक करेक्टर को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए क्वेश्चन को रीड करते हैं। Describe the character of Stella Kowalski. Stella Kowalski के चरित्र चित्रण का वर्णन करें। Let's see the answer. Character of Stella Kowalski. Stella Kowalski is the younger sister of Blanche. जो Stella Kowalski है वो ब्लैंच की यंगर सिस्टर है, यानी उसकी छोटी बहन है। She is about 25 years old. उसकी उम्र लगभग 25 वर्ष की है। शी हैज रन अवे, वह भाग जाती है फ्रॉम हर होम, अपने घर से, एंड मैरिड stanley kowalski, और stanley kowalski के साथ वह शादी कर लेती है। शी लव्स, वह प्यार करती है हर बैड मैनर हस्बैंड, यानी अपने बुरे व्यवहार वाले पति से। And she does not cherish any illusion about her life, और वह अपने जीवन के बारे में कोई इल्यूजन नहीं पालती है, कोई भ्रम नहीं पालती है। शी इज वेरी प्रैक्टिकल, वह बहुत व्यवहारिक है। And down to earth in her nature, और अपने नेचर में डाउन टू अर्थ है। एज द प्ले ओपन्स, जैसे प्ले की शुरुआत होती है, शी इज प्रेग्नेंट, तो हम उसको प्रेग्नेंट देखते हैं। एंड एक्सपेक्टिंग हर बेबी, और वह अपने बेबी के लिए एक्सपेक्टिंग मतलब उम्मीद कर रही है, उसकी आशा कर रही है। शी इज वेरी अफेक्शनेट, वह बहुत अफेक्शनेट है यानी स्नेही है। टूवर्ड्स हर सिस्टर ब्लैंच, अपनी बहन ब्लैंच के प्रति। But she comes to know, लेकिन जैसे ही उसको पता चलता है दैट कि Her husband Stanley has raped Blanche, कि उसके पति स्टैनले ने ब्लैंच का रेप करने की कोशिश की। सो शी बिकेम एंग्री, तो वह बहुत नाराज हो जाती है, टू हर हस्बैंड, अपने पति से। And says to her husband, और अपने पति से कहती है, that he should do nothing like this, कि उसको ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए। Stella is Blanche younger sister, Stella जो है ब्लैंच की यंगर सिस्टर है। बट इन मैनी वेज, लेकिन कई मायनों में, she behaves like the elder of the two, वह दोनों बहनों में से ऐसे बिहेव करती है जैसे एल्डर हो, बड़ी हो। Stella appears more grounded, more tolerant and less sensitive than Blanche, यानी कि जो स्टेला है ब्लैंच की तुलना में अधिक ग्राउंडेड है, यानी ज़मीनी स्तर पर अधिक टॉलरेंट है, सहनशील है, एंड लेस सेंसिटिव और बेहद कम यानी कम संवेदनशील प्रतीत होती है। Stella performs kind acts of others, Stella दूसरों के प्रति दयालुतापूर्ण कार्य करती है। थ्रू आउट द प्ले, यानी प्ले के दौरान, Stella is placed between Blanche and Stanley, Stella Blanche और स्टैनले के बीच में खड़ी रहती है। Blanche with whom she shares a background and upbringing, यानी कि जो ब्लैंच जिसके साथ उसकी पृष्ठभूमि यानी बैकग्राउंड और अपब्रिंगिंग परवरिश को शेयर करती है, यानी परवरिश को साझा करती है। रिप्रेजेंट्स हर पास्ट, और अपने पास्ट को, अपने पास्ट का रिप्रेजेंट करती है, यानी अपने पास्ट का प्रतिनिधित्व करती है। दस इस प्रकार the character of Stella, Stella का जो चरित्र है फुलफिल्स, वो पूरा करता है टू बेसिक फंक्शंस, यानी दो सामान्य कार्यों को पूरा करता है। She is deeply involved, deeply involved का मतलब होता है गहराई से शामिल होना, यानी जो स्टेला है वो बहुत गहराई से शामिल है। In the battle between her sister and her husband, यानी अपने सिस्टर और अपने हस्बैंड के बीच लड़ाई में वो इन्वॉल्व है। हाउएवर, हालांकि, ऑन द होल यानी कुल मिलाकर, she maintains a passive role, वह अपने पैसिव रोल को मेंटेन करके रखती है, यानी उसको कायम करके रखती है। तो दोस्तों, ये था आपका character sketch of Stella Kowalski. आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। तो तब तक आप खुश रहिए, मस्त रहिए और जहां रहिए प्रसन्न रहिए। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.